नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। Swami Vivekanand राष्ट्रीय पुनर्वास प्रशिक्षण और अनुसंधान संस्थान की तरफ से एक नोटिफिकेशन निकाला गया जिसमें आपका आवेदन 24 अप्रैल से शुरू हो भी गए हैं। संविदा आधारित भर्ती हैं और ढेर सारी इसमें पोस्ट हैं और इन सभी पोस्ट में आप हाई स्कूल से लेकर के ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन और हायर डिग्री तक आवेदन कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो ये शॉर्ट नोटिफिकेशन है, इसका हिंदी वर्जन जो है उसको हम बात करते हैं, जिसमें आप देख लीजिए कौन-कौन सी पोस्ट हैं, जैसे परामर्शदाता, निदेशक है, सहायक प्रोफेसर है। इसी प्रकार अलग-अलग सहायक प्रोफेसर में भी वाणी, नैदानिक मनोविज्ञान इस तरीके से है, लेक्चरार है, पुनर्वास अधिकारी है, सहायक, इस तरीके से लेखाकार और पूरी लिस्ट दे रखी है। और यहाँ पर सामने नंबर ऑफ जो पद हैं उनकी बात भी जो है वो की गई है। आवेदन आप ऑनलाइन कर सकते हैं और ये ऑफिशियल वेबसाइट भी है और साथ ही साथ आवेदन 24 अप्रैल से स्टार्ट हो गए, इतनी चीज़ मैंने आपको बता दी। अब बात करते हैं हमारा कि जो इनमें पद में अर्हता है उसको लेकर के, जैसे निदेशक परामर्शदाता की बात करते हैं तो यहाँ पर पद की संख्या चार है, अधिकतम आयु सीमा बासठ है, नब्बे हज़ार प्रति माह सैलरी है और यहाँ पर आवश्यक योग्यता देखेंगे तो किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से पचपन परसेंट अंकों के साथ विशेष शिक्षा या किसी अन्य विषय में स्नातकोत्तर डिग्री है आपके पास, और यदि ये नहीं है तो समकक्ष ग्रेड के साथ भी आप इसमें दस वर्षों का अनुभव के साथ इसमें आवेदन कर सकते हैं। वांछनीय योग्यता पीएचडी की है। जितने बड़े पद हैं उनमें बड़ी योग्यता भी होगी। जैसे सहायक प्रोफेसर में आप देखेंगे तो एमबीबीएस वगैरह मांगा गया है। इसी प्रकार आगे भी देखिए डिटेल में इसमें आप नोटिफिकेशन कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं मैं आपको बता दूंगा, पर ऐसे यहाँ पर हम पोस्ट की बात करते हैं जो लगभग वैसे इनका देख लीजिएगा बहुत से लोग की जो QUALIFICATION इससे मैच कर रही होगी, पर हम ऐसे पोस्ट की बात करते हैं जो लगभग सभी के पास होगी, जिसमें आप देखेंगे जैसे ये परा-, प्रशासनिक अधिकारी परामर्शदाता में केवल आपका स्नातकोत्तर डिग्री या एमबीए होगा तो आप भर सकते हैं और साथ ही साथ इसमें पाँच वर्ष का अनुभव भी मांगा गया है। और देखेंगे आगे तो दो वर्ष का अनुभव इसमें मांगा गया है और साथ ही साथ सहायक परामर्शदाता में कंप्यूटर के ज्ञान के साथ किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक मांगा गया है। तो इस तरीके से ढेर सारी पोस्ट हैं और इसमें जो भी आपके लिए एप्लीकेबल होती हैं उसमें आप डिटेल नोटिफिकेशन में देख सकते हैं। मैं सबसे लास्ट में चल रहा हूँ जहाँ पर क्लर्क या टाइपिस्ट, जो कि मैंने स्टार्टिंग बताया कि कुछ पोस्ट ऐसी भी हैं जहाँ पर आप इंटर पास हैं तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। इसमें एक्स्ट्रा ये भी मांगा गया है कि अगर आपकी टाइपिंग है कंप्यूटर ज्ञान के साथ पैंतीस शब्द प्रति मिनट तो आपको उसी से ही वर्क है तो टाइपिंग करवाई जाएगी और साथ ही साथ दो वर्ष का अनुभव की बात भी क्लर्क या टाइपिस्ट में जो है वो मांगा गया है। तो इस तरीके से और भी इंटर वाली बहुत सी पोस्ट हैं, जैसे वर्क सब पर्यवेक्षक करके है तो इसमें भी देखिए वही मांगा गया है और बाकी प्रमाण पत्र दो वर्ष का अनुभव इस तरीके से भी मांगा गया है। कहने का मतलब है कि आप अपने जो भी कोर्स किया है उसके अकॉर्डिंग जो है वो पोस्ट वाइज जो है इसको देख सकते हैं। जैसे व्यावसायिक अनुदेशक में आप देखेंगे यहाँ पर B Ed, M Ed, P G diploma इस तरीके से मांगा गया है, दो वर्ष का अनुभव मांगा गया है इस तरीके से। तो पोस्ट की तो बात कर ली, अब बात करते हैं चयन किस आधार पर होगा। तो लिखित परीक्षा जिसमें आपका वस्तुनिष्ठ या बहुविकल्पी प्रश्न होंगे, अस्सी परसेंट कुल अंकों का परसेंट, वांछनीय योग्यता में दस परसेंट और वांछनीय अनुभव भी दस परसेंट जोड़ा जाएगा। इस प्रकार से सौ परसेंट जो है आपका बनेगा, जिसमें क्रमांक छः से अट्ठारह की भर्ती के लिए बात की गई। यहाँ पर साइड में आप देखेंगे तो सभी में नंबर पड़ा हुआ है, तो केवल छः से अट्ठारह के लिए यहाँ पर बात की गई है। और अगर कोई प्रकार की वांछनीय योग्यता या अनुभव की आवश्यकता नहीं है तो लिखित परीक्षा भी हमारी हंड्रेड परसेंट महत्व दिया जाएगा, ऐसा इन्होंने लिखा है। बाकी यदि मामले में आपका वांछनीय योग्यता अनुभव की आवश्यकता है तो नब्बे परसेंट महत्व लिखित परीक्षा का और दस परसेंट जो है वो अनुभव के लिए जो है वो दिया जाएगा। बाकी यहाँ पर देखेंगे तो आपको एनओसी वगैरह की बात की गई है और तीन वर्ष है, ये भी लिखा है नियुक्ति की अवधि आमतौर पर प्रारंभिक अवधि के लिए होगी जो तीन वर्ष से अधिक नहीं होगी और इसे अधिकतम पाँच वर्ष तक बढ़ाया जा सकता है। स्टार्टिंग में मैंने बताया संविदा आधारित है, इसलिए। अंतिम तिथि क्या है तो सात मई 2023 की अंतिम तिथि है और साथ ही साथ प्रासंगिक अनुलग्न जो है उनके साथ ऑनलाइन पर किए गए निर्धारित प्रारूप में आवेदन की पूर्ण प्रति जो है यहाँ पर यह एड्रेस दिया गया है, इस तक या उससे पहले पहुँच जाना चाहिए। आवेदन वाले लिफाफे के ऊपर जो पद आप आवेदन कर रहे हैं ना उस पद के लिए आवेदन लिखा होना चाहिए और ये एड्रेस दिया ही हुआ है। और इस पॉइंट को समझ लीजिए कि आवेदन आपको यहाँ पर ऑनलाइन लिखा है, देखिए लिखा है ना ऑनलाइन, ऑनलाइन माध्यम से आवेदन जमा करने की जो अंतिम तिथि है वो ये है। परंतु यदि आप देखेंगे तो जो भी साथ में आप अटैच करेंगे सारी चीज़ें, उनके साथ ऑनलाइन पर जो भी आप प्रारूप दिया होगा ना उस पर आवेदन की पूर्ण प्रति आपको यहाँ पर भेजनी पड़ेगी। ऑनलाइन आवेदन वही करना पड़ेगा और ऑनलाइन आवेदन करने के बाद उसका प्रिंट आउट निकाल करके फिर यहाँ भेजना होगा, ऐसा इनके नोटिफिकेशन में बताया गया है। अब बात करते हैं ऑफिशियल वेबसाइट की, जहाँ से आप आवेदन कर सकते हैं। तो ये वेबसाइट है SVNIRTAR करके, एस मतलब स्वामी, वी से विवेकानंद और निर्तार में National Institute of Rehabilitation Training and Research करके। तो इस पर विजिट करेंगे, थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर देखिए लिखा है recruitment for the post of SVNIRTAR करके, इसी पर आप क्लिक करेंगे, ये वाला पेज खुल जाएगा। इस पेज में आप देखेंगे सारी वैकेंसी की डिटेल दी गई है, जो कि अभी हमने अलग-अलग बात की, क्लर्क, टाइपिस्ट, कंसल्टेंट, इस तरीके से जिस भी पोस्ट के लिए आपको आवेदन करना है। देखिए स्टार्टिंग डेट चौबीस तारीख सभी में लिखी है, क्लोजिंग डेट सात छः लिखी हुई है और इस तरीके से स्टेटस ओपन लिखा हुआ है। तो जैसे जो भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं, इसमें बहुत लंबी सी लिस्ट दे रखी है और स्टाफ नर्स और ये अच्छा नीचे साइड आप देखेंगे तो कुछ इसमें पुरानी भी हैं, तो आप बहुत लंबी लिस्ट में वहीं तक आपको आवेदन करना है, शायद लगभग अट्ठारह नंबर तक देखेंगे, क्योंकि उन्नीस से आपका फिर पुरानी वैकेंसी स्टार्ट हो गई, तो ठीक है अट्ठारह तक जो भी आप आवेदन करना चाहते हैं इसमें से अपनी अर्हता देख लीजिएगा। और जो पीडीएफ कहाँ से देखेंगे अर्हता, सामने एडवर्टाइजमेंट लिखा हुआ है, इस पर क्लिक कर देंगे तो वो पूरी पीडीएफ ही डाउनलोड हो जाएगी, तो वहाँ से आप देख सकते हैं। और जैसे क्लर्क या टाइपिस्ट लिखा हुआ है, अप्लाई कहाँ से करेंगे, तो ये अप्लाई ऑनलाइन वाला जो पोर्शन देख रहे हैं इस पर आप क्लिक कर देंगे। यहाँ पर मोबाइल नंबर, पासवर्ड, कैप्चा इस तरीके से ऑप्शन दिया गया है। ये आप आईडी ऑलरेडी बना चुके हैं तो यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं। ऊपर अप्लाई नाउ का भी ऑप्शन दिया गया है। पहले यहाँ से आप रजिस्ट्रेशन करेंगे, फर्स्ट नेम, मिडिल नेम, इस तरीके से सारी चीज़ें। जब रजिस्टर हो जाएगा तब आपको वही चीज़ मिल जाएगी जो पीछे मांगी गई है लॉगिन वाली। लॉगिन वाले पे क्लिक करेंगे तो ये mobile number, password, captcha fill करके आप जो अपना फॉर्म है उसके लिए आवेदन कर सकते हैं। यदि कोई दिक्कत आ रही हो, कोई प्रश्न पूछना हो तो कमेंट में आप पूछ सकते हैं। तो यही था हमारे इस ओवरऑल इस नोटिफिकेशन में। वीडियो पसंद आया हो लाइक ज़रूर कीजिएगा और लोग साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं फिर अगले अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।